नार्कोटिक्स कंट्रोल भ्यूरो ने सुक्रवार को जलपाई गुडी से 230 किलो गांजे सरदे एक ट्रक को जब्द कर दो लोगों को गिरफतार किया अलिपुर्दुवार जिले के मदारी हाठ चौराहे से इस ट्रक को जब्द किया गया जब ट्रक आसाम से फलकता होते हुए पुलकाता जा रहा था वहीं इस घटना में गिरफतार अभ्युक्तो के नाम मिजानूर अली और जहांगीर अली बताये जा रहे हैं जो ट्रक के ड्राइवर वा खलासी है जब ट्रक गांजे की कीमत 40 लाख रुपए बताई जा रही है वहीं सभी कागजी करवाई पूरी करने के बाद NCB के टीम ने गिरफतार अभ्युक्तो को जलपाई गुड़ी अदालत में पेस किया